Hello friends, welcome to NIDHISHRI ACADEMY. मैं हूं राहुल शर्मा। फ्रेंड्स, मैं आज आपके साथ एक third international financial institution discuss करने जा रहा हूं, that is ASIAN DEVELOPMENT BANK। ठीक है, मैंने आपके साथ पहले IMF और WORLD BANK discuss कर लिया था और ये थर्ड फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होगा जो मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। ये एक फ्रेंड्स छोटा लेक्चर है, कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है, ठीक है, बट फिर भी इसके बारे में हमें मालूम होना चाहिए क्योंकि इंडिया और ASIAN DEVELOPMENT BANK में काफ़ी ज़्यादा प्रोजेक्ट्स के ऊपर डिस्कशन चलती रहती है और काफ़ी ज़्यादा फंडिंग इंडिया को मिलती रहती है ASIAN DEVELOPMENT BANK से। ठीक है, तो चलिए हम आज इसके इसके बारे में डिस्कस करते हैं, इसका बेसिक स्ट्रक्चर क्या है और इसका ओरिजिन क्या हुआ है। ठीक है जी, तो हाँ जी, एडीबी, इसका ओरिजिन फ्रेंड्स नाइनटीन ऑफ दिसंबर 1966 में हुआ था, तो ऑलमोस्ट 54 ईयर्स हो चुके हैं, ज़्यादा पुराना नहीं है institution in as compared to IMF and WORLD BANK। ठीक है, इसके प्रेसिडेंट हैं फ्रेंड्स मासात्सुगु असाकावा, ये जापानीज हैं। ठीक है, उसके बाद इसका मेजर एम क्या है friends, to promote social and economic progress in the Asian and Pacific region. ठीक है, ऑब्वियस है ASIAN DEVELOPMENT BANK का तो इसका फोकस कहाँ पे रहेगा, एशिया पे रहेगा, ठीक है, और पैसिफिक रीजन पे रहेगा। पैसिफिक रीजन क्यों फ्रेंड्स, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड और पपुआ न्यू गिनिया, ठीक है ना, ऐसी छोटी कंट्रीज, नॉट ऑस्ट्रेलिया छोटा नहीं, ठीक है, ये सच कंट्रीज को फोकस करने के लिए हमने पैसिफिक रीजन इंक्लूड किया हुआ है। हेडक्वार्टर है फ्रेंड्स इसका मनीला फिलीपींस में, ठीक है, और इसके फ्रेंड्स मेंबर्स हैं total 68, out of this 49 are regional. Friends इसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा, मैं रीजनल बोल रहा हूँ, क्यों, क्योंकि ये आपको नेक्स्ट स्लाइड में कुछ एक मालूम बताऊंगा मैं क्या चीज़ है रीजनल और नॉन रीजनल का क्या डिफरेंस रहेगा। ठीक है, 49 are regional out of 68, that is regional means जो एशिया और पैसिफिक रीजन से हैं, और 19 are from non regional part of the world. Non regional part means friends Europe लगा लीजिए, अफ्रीका लगा लीजिए, ठीक है, तो ये चीज़ है नॉन रीजनल पार्ट। और फ्रेंड्स ध्यान देने वाली बात इसमें ये है कि रशिया एडीबी का मेंबर नहीं है, ठीक है, तो ये ज़रूर ध्यान में रखिएगा। तो ये हमारा बेसिक हुआ, जस्ट इंट्रोडक्शन हुई है एडीबी के बारे में। अब इसके बारे में मेजर ऑब्जेक्टिव और बैकग्राउंड पर पहले मैं ऑब्वियस आपके साथ बैकग्राउंड ही डिस्कस करूंगा कि एडीबी क्यों फॉर्म हुआ, कैसे फॉर्म हुआ और इसका क्या रीज़न था। ठीक है फ्रेंड्स, 1956 में जापानीज फाइनेंस मिनिस्टर ने एक प्रपोजल रखा यूएसए फाइनेंस मिनिस्टर के साथ कि एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन क्रिएट किया जाए जिसका पर्टिकुलर फोकस रहे एशिया के ऊपर, क्योंकि IMF और WORLD BANK तो फ्रेंड्स क्रिएट कर दिया गया था 1944 में, ठीक है, और उसका फोकस नॉर्दर्न अमेरिका और यूरोप ही था, जनरल लगाया जाए मीन्स डेवलप्ड कंट्रीज ही थी उसका फोकस।
तो जापान ने बोला कि आपने डेवलप्ड कंट्रीज़ के लिए तो आपने निकाल लिया सारे का सारा इंस्टीट्यूशन रख दिया आपने, ठीक है, सेटअप कर दिए। तो यार जो एशियन कंट्रीज़ हैं, कुछ एक पुअर कंट्रीज़ हैं, साउथ ईस्ट एशिया लगा लीजिए या फिर साउथ एशिया में लगा लीजिए, तो इन कंट्रीज़ की डेवलपमेंटल नीड्स को कैसे फुलफिल किया जाए। तो ये प्रपोजल जापान ने प्रपोज किया था, ठीक है। तो उन चीज़ों को फुलफिल करने के लिए दैट इज़ साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ और पैसिफिक कंट्रीज़ की डेवलपमेंटल नीड्स, फाइनेंशियल नीड्स को फोकस करने के लिए एडीबी को फॉर्म किया गया 1966 में। 1956 में प्रपोजल आया, उसके बाद इसकी फंक्शनिंग है फ्रेंड्स वो वर्ल्ड बैंक के ऊपर बेस्ड है, ASIAN DEVELOPMENT BANK की, ठीक है, क्योंकि वर्ल्ड बैंक भी फाइनेंसिस से डील करता है, लोन्स प्रोवाइड करता है, एडीबी भी लोन्स प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो ये ऑलमोस्ट सिमिलर ही फंक्शनिंग है सारी की सारी ये चीज़ है। तो 1966 में एडीबी को फॉर्म किया गया with the major stakeholders as US, Japan and USA, ठीक है। अब इसके मेजर ऑब्जेक्टिव्स की बात कर लेते हैं जल्दी से। फर्स्ट है देखिए फोस्टरिंग इकोनॉमिक ग्रोथ। ऑब्वियस है यार, इकोनॉमिक ग्रोथ तो सभी के फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस इंक्लूडिंग गवर्नमेंट का मेन फोकस रहता है, ठीक है ना, तभी इनको पैसे मिलेंगे। उसके बाद रिड्यूसिंग पॉवर्टी, ये भी आप समझ गए होंगे, पॉवर्टी रिडक्शन भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का मेन फोकस रहा है, गवर्नमेंट का मेन फोकस रहा है। बट ये जो थर्ड ऑब्जेक्टिव है ना, improving the status of women, ये आप किसी और banking financial international financial institution में कम ही देखोगे, ठीक है। अब मैं आपके साथ इसको डिस्कस करना चाहूँगा। यार IMF और वर्ल्ड बैंक में मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, बट उसमें मैंने नहीं बोला कि improving the status of women या फिर वुमेन के ऊपर कोई पर्टिकुलर फोकस, राइट। उसका क्या रीज़न है? उसका रीज़न ये है फ्रेंड्स, IMF और वर्ल्ड बैंक कहाँ पर हैं? वो डेवलप्ड कंट्रीज़ के इंस्टीट्यूशंस हैं। और डेवलप्ड कंट्रीज़ हम कब बोल सकते हैं कि कोई कंट्री डेवलप्ड कंट्री है? जब वहाँ पे वुमेन को भी इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ मिले, राइट, इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ वुमेन को भी मिले एज कंपैरिजन टू मेन, ठीक है। और अगर आप देखो तो वहाँ पे वुमेन्स राइट्स काफ़ी ज़्यादा हाई हैं, ठीक है, और वुमेन्स काफ़ी ज़्यादा अवेयर भी हैं यूरोप और नॉर्दर्न अमेरिकन कंट्रीज़ में अपने राइट्स के रिगार्डिंग, ठीक है। ये चीज़ एशिया में नहीं है उतनी, ठीक है, नो डाउट अभी ठीक है, अभी वुमेन काफ़ी ज़्यादा अवेयर हो रही हैं अपने राइट्स के बारे में, बट ये 1966 में बना था तो आप देख सकते हो तब फीमेल, फीमेल की कंडीशन क्या थी, ठीक है। तो वुमेन को, वुमेन के स्टेटस को इम्प्रूव करने के लिए एडीबी ने फोकस रखा हुआ है, इंपॉर्टेंट है ये वाला पॉइंट, ऑब्जेक्टिव है इसका, ठीक है, क्योंकि जो एशियन कंट्रीज़ है वो तभी डेवलप करेंगी अगर वुमेन को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलेगी इन कंपैरिजन टू मैन, ठीक है जी। तो ये है improving the status of women. उसके बाद है friends supporting the human development and protecting the environment. देखिए फ्रेंड्स, ह्यूमन डेवलपमेंट तो तभी होगा जब वुमेन का स्टेटस इंप्रूव होगा और पॉवर्टी रिड्यूस होगी। क्यों? अगर ये दो चीज़ें होंगी तो फ्रेंड्स ऑब्वियस है, मीन्स आपकी इकोनॉमी ग्रो कर रही है, मीन्स आपके पास बेटर लाइवलीहुड कंडीशंस हैं, ऑप्शंस हैं, ठीक है, तो उससे ह्यूमन डेवलपमेंट इंप्रूव हो जाएगा। और प्रोटेक्टिंग द एनवायरनमेंट, देखिए वो तो आजकल का हर एक का ही मेन फोकस रह रहा है, ठीक है, क्योंकि ये हमारी जिम्मेवारी बनती है कि एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट किया जाए। उसके बाद है friends, it promotes the investment of public and private capital for development purposes, ठीक है, ऑब्वियस है, प्राइवेट कैपिटल में ये लगा लीजिए कोई प्राइवेट कंपनी है या फिर प्राइवेट एंटरप्राइज है, चाहे एफडीए लगा लो चाहे आप फॉरेन कंपनी लगा लो, ठीक है, तो ये उनको एनकरेज करता है कि यार एशियन की इन कंट्रीज़ में आप इन्वेस्ट करो। तो इसीलिए बोला गया कि it promotes the investment of public and private capital. Public में फ्रेंड्स गवर्नमेंट आ जाएगी और पीएसयू आ जाएँगे, ठीक है। और उसके बाद लास्ट ऑब्जेक्टिव है इसका friends, it assist in coordinating the development policies and plans in its member countries, ठीक है फ्रेंड्स। ये मैं आपको कंपेयर करूंगा एडीबी का ये वाला लास्ट वाला ऑब्जेक्टिव यूरोपियन बैंक के साथ। आप, आपको मालूम है यूरो नेशन, ठीक है ना, यूरोजोन, उसकी वो 2021 कंट्रीज है और उनका एक सेंट्रल बैंक है, यूरोपियन बैंक, सेंट्रल बैंक, ठीक है ना। तो जो यूरोपियन सेंट्रल बैंक है तो फ्रेंड्स वो मॉनेटरी पॉलिसीज बनाता है, वो एक कंट्री के लिए नहीं बना रहा, वो 2021 कंट्रीज के लिए मॉनेटरी पॉलिसी बना रहा है, तो उनको वो असिस्ट भी कर रहा होगा, राइट। वैसे ही सेम काम फ्रेंड्स एडीबी भी करता है, क्योंकि दोनों फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, ठीक है, तो इसीलिए देखिए इकोनॉमिस्ट बैठते होंगे, ठीक है, तो वो पॉलिसीज़ भी बनाते हैं, पॉलिसीज़ बनाएंगे, ठीक है, तो वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे फोकस किया जाएगा कि आप कैसे असिस्ट करोगे मेंबर कंट्रीज़ को उनकी मॉनेटरी पॉलिसी में, ठीक है, तो ये चीज़ें रहती हैं। तो ये हमारा मेजर ऑब्जेक्टिव है, ठीक है फ्रेंड्स। अब मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ मेजर स्टेक होल्डर क्या है, ठीक है। जैसे आप देख सकते हो जापान का 15.677 है, यूएसए 15.567 है, ये टॉप 5 मेजर स्टेक होल्डर्स हैं एडीबी में, ठीक है। तो यही है जो मेजर स्टेक होल्डर है फ्रेंड्स, इन्हीं का मेजर वोटिंग राइट भी है। जैसा मैंने आपको वॉशिंगटन कंसेंसस डिस्कस किया था IMF और वर्ल्ड बैंक में, वैसी सेम चीज़ यहाँ पर है। यहाँ पे वॉशिंगटन कंसेंसस तो नहीं होगा, बट फिर भी अगर आपको एडीबी से लोन चाहिए तो जापान या फिर यूएसए या फिर ये इन दोनों की मर्जी आपको चाहिए ही चाहिए, ठीक है जी। तो ADB was model on the World Bank, so having same voting procedure and operation, जैसा मैंने वर्ल्ड बैंक में डिस्कस की है, सेम है। जैसा जापान के पास इतना परसेंटेज स्टेक है तो इसका इतनी परसेंट वोटिंग राइट भी होगा।
ये सारी चीज़ें सेम चलेंगी, ठीक है। और फ्रेंड्स ये एक बात और है, जैसे IMF और वर्ल्ड बैंक है, मैंने बताया कि IMF का हेड हमेशा यूरोप से आता है और वर्ल्ड बैंक का हेड हमेशा, अ, यूएसए से आता है। तो ये जो एडीबी का हेड है फ्रेंड्स, ये हमेशा, ठीक है, जापान से आएगा। आप देख भी सकते हो, इसको चेक भी कर लीजिएगा, सिंस 1966 से लेके करंट जो प्रेसिडेंट है एडीबी के वो जापानीज हैं। तो फ्रेंड्स तीन वर्ल्ड इंस्टीट्यूशंस हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, और तीन के ऊपर तीन कंट्रीज़ का कंट्रोल है। IMF के ऊपर यूरोप का, वर्ल्ड बैंक के ऊपर अमेरिका का और एडीबी के ऊपर जापान का। तो इस हेजेमनी को काउंटर करने के लिए न्यू डेवलपमेंट बैंक और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक जो ब्रिक्स ने प्रपोज किए थे, ठीक है, वो बनाए गए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है फ्रेंड्स हमारी एडीबी के बारे में। और अब है फ्रेंड्स इसका स्ट्रक्चर क्या है एडीबी का, ठीक है, ये that is the board of governors is ADB's highest policy making body, it meets annually. Obvious है, बोर्ड्स ऑफ गवर्नर्स है मीन्स, तो फिर ये लगा लीजिए चाहे सेंट्रल बैंक यानी कि हर एक कंट्री के सेंट्रल बैंक के गवर्नर मिलते हों, ठीक है, या फिर फाइनेंस मिनिस्टर्स मिलते हों, ठीक है, या फिर जिसको भी अपॉइंट किया गया फाइनेंस मिनिस्ट्री के थ्रू वो मिलते हों, ठीक है। तो ये एनुअली मीट करता है। और फ्रेंड्स ये स्ट्रक्चर है second, the board of directors है जो, ठीक है, is its executive body, that is day to day functioning जो इसकी देखती है, एंड कंसिस्ट ऑफ 12 डायरेक्टर्स। अब मैंने आपको बोला था कि यार इसको रीजनल और नॉन रीजनल मेंबर्स को ध्यान दीजिएगा, ठीक है, रीजनल नाइन, 49 है और नॉन रीजनल 19 है, ठीक है। तो ये जो, ये जो 12 डायरेक्टर्स हैं जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में बैठते हैं, इनमें 8 आते हैं हमारे रीजनल एरिया से, मीन्स एशिया एंड पैसिफिक से, और 4 डायरेक्टर्स आते हैं हमारे नॉन रीजनल एरिया से, दैट इज यूरोप से, अ, ठीक है। तो ये हमारा स्ट्रक्चर है एडीबी का। अब एडीबी एंड इंडिया का क्या रिलेशन है, मीन्स क्या फंक्शनिंग है या फिर क्या कैसी फंडिंग किन किन एरिया में फंडिंग करता है, ठीक है। तो एडीबी सपोर्ट करता है फ्रेंड्स इंडिया को टू एक्सेलरेट इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन। बिल्कुल, कैसे होगी इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन इंडिया की? बाय बिल्डिंग इंडस्ट्रियल कंपिटिटिवनेस, बिल्कुल इंडस्ट्रीज को प्रमोट किया जाएगा। क्रिएटिंग जॉब्स, अगर इंडस्ट्रीज प्रमोट होंगी तो जॉब्स भी क्रिएट होंगी, ठीक है। उसके बाद थर्ड चीज़ है accelerating growth of low income states. Low income states friends example है उड़ीसा और ये जो हमारी छत्तीसगढ़ है, ठीक है, इंक्लू मध्य प्रदेश भी, ठीक है। तो एडीबी डायरेक्ट इनको फंडिंग करता है, डायरेक्ट मिनिस्ट्रीज को फंडिंग करता है इन चीज़ों को, ये लो इनकम स्टेट्स को, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा नीड है जॉब क्रिएट क्रिएशन की, ठीक है, इंडस्ट्रीज़ को सेटअप करने की, इसी पॉवर्टी कम होगी, ठीक है। और उसके बाद है friends and it addresses environmental and climate change challenges, ठीक है, जैसे U N F triple C है चल रहा है, ठीक है, और इंडिया सोलर मिशन है, तो ऐसी चीज़ों को यानी कि जो क्लाइमेट के क्लाइमेट चेंज को कम करें, ठीक है। और जापान की अगर आप बात करो तो क्योटो प्रोटोकॉल आपको याद होना चाहिए, 1999 के अराउंड था, ठीक है, 1997 या 99 के अराउंड, ठीक है। तो वो चीज़ है, तो क्योटो भी जापान में है, तो इसलिए एडीबी का फोकस भी है, अ, environmental and climate change challenge के ऊपर। और फ्रेंड्स एडीबी ने को-, अ, लोन्स कैसे कैसे प्रोवाइड किए हैं? ADB has provided loans for various projects like COVID nineteen, ये तो हर एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन प्रोवाइड कर रहा है, राइट। उसके बाद education for out of school children, जो किसी कारणवश, अ, चिल्ड्रन, ठीक है, स्कूल से बाहर आ रहे हैं, चाहे वो फीस नहीं पे कर रहे या फिर उनको मजदूरी करनी पड़ रही है या फिर कोई भी रीज़न हो सकता है, तो उनकी एजुकेशन के ऊपर एडीबी पर्टिकुलरली फोकस कर रहा है। उसके बाद हाईवे प्रोजेक्ट्स हैं एंड फ्रेंड्स पीएम जन आरोग्य योजना जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, ठीक है, यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज मिशन है, ठीक है, उसको और कोविड नाइन्टीन को ये पर्टिकुलरली फोकस कर रहा है, अच्छी फंडिंग कर रहा है एडीबी। और फ्रेंड्स, अ, बाकी and, uh, apart from many other developmental projects, ठीक है जी। तो ये एडीबी फोकस कर रहा है इंडिया के ऊपर, ठीक है। यही थे फ्रेंड्स एडीबी और इंडिया का और स्ट्रक्चर ऑफ एडीबी, ठीक है फ्रेंड्स। ये हमारा एडीबी के ऊपर जस्ट छोटा सा लेक्चर था। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ काइंडली शेयर, सब्सक्राइब और लाइक कीजिए हमारे चैनल को, ठीक है फ्रेंड्स। और अगर कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, हम उसको ज़रूर सॉल्व करेंगे। और please continue learning and, uh, friends thanks for watching NIDHISHRI ACADEMY. Take care, have a good day.